अस्सलाम वालेकुम। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने बनाया है karayla ki kalonji. बहुत ही टेस्टी, देखने में जितना खूबसूरत लग रहा है, खाने में उतना ही टेस्टी। एक बार आप बनाएंगे तो बार बार लोग बनवाएंगे, तो बार बार बनाने के लिए तैयार हो जाइए। तो सबसे पहले हमने देखिए आधा किलो करेला लिया है, उसको धुल लिया है। धुलने के बाद उसको लंबाई में काट लिया है। आप चाहे तो छील भी सकते हैं, मैंने छीला नहीं है। तो लंबाई में काटने के बाद इसको एक घंटा पानी में भिगा के रख देंगे, उसी पानी में नमक ऐड कर देंगे। इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि इसका कड़वापन निकल जाएगा और खाने में ये बहुत टेस्टी लगता है। तो ये देखिए हमने लंबाई में काट लिया है पूरे करेले को। उसके बाद अब हम लेंगे एक दूसरा बाउल लेंगे, उसी में इसको ट्रांसफ़र कर देंगे। तो अगर आपने नहीं बनाया है ट्राई ज़रूर करिएगा। I hope कि मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है। अगर अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। एक बार आप बनाएंगे तो लोग ज़िद करेंगे कि बार बार इसी को बनाइए। तो ये देखिए मैंने इसको डाल दिया है। अब आ जाते हैं अपने मसाले की तरफ। तो हमने एक चम्मच भर के ज़ीरा लिया है, दो बड़े चम्मच धनिया लिया है, एक दो बड़े चम्मच भर के सौंफ लिया है, पीली राई भी ली है, सरसों भी ली है, सॉरी <laughs> पीली सरसों भी ली है, राई भी ली है, थोड़ा सा अजवाइन ली है, थोड़ा सा जो है मेथी दाना लिया है। मेथी दाना कम ही डालना है, kalonji डालेंगे और वो बाद में डालेंगे। अब मैंने ये लाल मिर्च ली है सात आठ। इतने मसाले में मेरी दो तरह की सब्ज़ी बनेगी। तो सबको अब भून लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। उसके बाद मिक्सर जार में एक प्याज लिया है, उसके बाद लहसुन लिया है और अदरक लिया है। आप अपने जितना आपके पास सामान हो उतने ही उसी हिसाब से मसाले डाल लें। तो सबको पीस लेंगे। फिर तवे में जो है पैन में डालेंगे तेल, तेल में डालेंगे दो प्याज, उसके बाद भून लेंगे। प्याज को बहुत लाल नहीं करना है। फिर मसाले को डालेंगे, उसके बाद ज़्यादा भूनना भी नहीं है, थोड़ा थोड़ा भूनेंगे। उसके बाद इसमें हल्दी और नमक ऐड करेंगे। सारे मसाले पहले से ही मिला चुके हैं तो ज़्यादा कुछ मिलाने की ज़रूरत नहीं है। इसमें थोड़ी सी हम खटाई डाल देंगे। अगर आपको कड़वापन एकदम ख़त्म करना है तो थोड़ी सी गुड़ या चीनी भी ऐड कर सकते हैं, वरना इसी तरह से बनाइए, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है। तो ये देखिए थोड़ी देर में हमारी सब्ज़ी बन के तैयार। जो इसका टेस्ट है जब आप बनाएंगे खाएंगे तभी आपको पता चलेगा। तो कब ट्राई कर रहे हैं, जाइए जाइए ट्राई करिए। और जाते जाते लाइक से सब्सक्राइब और कमेंट में ज़रूर बताते जाइएगा कि आपने करेले को इस तरह बनाया ही नहीं। देख लीजिए जितना खूबसूरत लग रहा है, खाने में उतना ही टेस्टी लग रहा है, सेहत के लिए भी अच्छा है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.